नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने जा रहे हैं और आज हम देखने वाले हैं कि आपके दिल Mein Rahnewala इंसान कितना सही है और कितना गलत है। ठीक है, देखो दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं है, आपको कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़ हमेशा इस इंसान के लिए करना पड़ा होगा। ठीक है, तो इसी टॉपिक पर आज हम रीडिंग करने वाले हैं। यह है पाइल नंबर वन, यह है पाइल नंबर टू। आपको अपने पर्सन का birth month सिलेक्ट करना है। यहाँ पर है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून और यहाँ पर है जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। इसमें से आपको चूज़ करना है अपने पार्टनर का birth month और जाना है अपने पाइल के ऊपर। ठीक है, I hope आपने पाइल सिलेक्ट कर लिया होगा। हम स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन। तो देखते हैं जिन्होंने भी पाइल नंबर वन सिलेक्ट किया है वो इंसान आपके लिए कितना सही है और कितना गलत। ठीक है, कोशिश करते हैं जानने की। आपको फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर। सबसे पहले थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है। देखो गाइज, ये इंसान बहुत सोशल है। ठीक है, ये इंसान हो सकता है कि इसके, अगर ये लड़का है तो इसकी लड़कियां बहुत फ्रेंड है, अगर ये लड़की है तो इसके लड़के बहुत सारे फ्रेंड है। ठीक है, तो हमेशा ही एक, आपको इस इंसान के ऊपर शक रह सकता है कि इसके लाइफ में कोई और है। हमेशा ये इंसान अगर एज अ फ्रेंड भी किसी से बात करेगा तो ये इंसान इतना ज़्यादा फ्रेंडली है, हर किसी के साथ बात करता है। ठीक है, तो आपको ऐसा हमेशा ये द्विधा परिस्थिति रह सकती है कि क्या इसके लाइफ में कोई और है। तो ये बात आपको बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है कि हमेशा ही इंसान इतना ज़्यादा बिजी रहेगा अपनी लाइफ में, अपने फ्रेंड सर्कल में, कि शायद वो आपको कम वक्त दे पाए। ठीक है, अब देखते हैं राशि उसकी कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी हो सकती है। ये इंसान बहुत ज़्यादा वर्कोहोलिक होगा, बहुत हार्ड वर्किंग, अच्छी भी बात है, लेकिन अपने काम में इतना बिजी रहेगा। जैसे कि देखो इसका काम और इसके फ्रेंड सर्कल, ये इंसान बहुत सोशल है, ये इंसान को समाज में रहना, दूसरों से बातें करना ये बहुत पसंद है। ऊपर से इस इंसान को इतना ज़्यादा अपने काम में वो बिजी रहता है। ठीक है, तो ये इंसान आपको, अगर आप दोनों शादी करते हो तो ये इंसान आपको बहुत कम वक्त देगा। आप तरस जाओगे, ये इंसान अपने काम में बिजी रहेगा। जैसे ही इसका काम निपटता है तो ये अपने दोस्तों में बिजी रहेगा। मतलब ये इंसान आपको बहुत कम वक्त दे सकता है। और अगर रहे फाइनेंशियल की बात या सक्सेसफुल होने की बात, तो ये इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल बनने वाला है अपने हार्डवर्क के ज़ोर पर।
क्योंकि बहुत मेहनती है, बहुत मेहनती, ठीक है। तो ये इंसान अपनी मेहनत के दम पर अपने लाइफ में बहुत सक्सेसफुल रहेगा, ये बहुत अच्छी बात है यहाँ पर, ठीक है। तो राशि है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, ठीक है। और यहाँ पर ऐसा भी है कि हो सकता है कि शादी के बाद भी ये इंसान पढ़ाई करे, मतलब आगे की पढ़ाई शुरू रखे, ठीक है। तो एक तरफ पढ़ाई, एक तरफ काम का बोझ और एक तरफ फ्रेंड सर्कल, ये बहुत सब बिजी रहने वाला है अपने लाइफ में। दूसरी बात, ऐसा हो सकता है कि ये पढ़ने के बहुत शौकीन हो सकते हैं, किताबें वगैरह पढ़ना, ठीक है। तो जब जैसे ही काम से वापस आएंगे तो अपने फ्रेंड में बिजी रहेंगे और फ्रेंड में बिजी रहने के बाद वो किताबें पढ़ने का बहुत शौक रखेंगे। तो आपसे प्यार तो बहुत करेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं। इस इंसान को आपसे प्यार बहुत है और वो जो कुछ भी करेंगे मेहनत वो आपके लिए तो करेंगे, आपके लिए अपने परिवार के लिए ही तो करेंगे। लेकिन इस इंसान को किताबें पढ़ने का भी शौक रहेगा, बहुत ज़्यादा नॉलेज गेन करने का शौक रहेगा, ये अच्छी भी बात है। लेकिन आपको वक्त बहुत कम देने वाले हैं, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा आप परेशान रह सकते हो इस इंसान से कि ये इंसान आपको कभी वक्त ही क्यों नहीं देता है, ठीक है। ओके, डेथ, अगर इस इंसान के लाइफ में कोई भी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, यहाँ पर फोर ऑफ पेंटाकल्स है, ये इंसान बहुत कम बात करने वाला आपसे, ठीक है, अपने दिल के कम, ऐसे तो ये इंसान बहुत सोशल है, ठीक है, बहुत बातें करता है, लेकिन जब आपसे अपने दिल की बात बोलने का वक्त आएगा तो इंसान चुप सा रहेगा, बोल नहीं पाएगा, आपके सामने रख नहीं पाएगा अपनी दिल की बात कि वो चाहते क्या हैं। यहाँ पर है डेथ। इस इंसान के लाइफ में चाहे कितना भी अंधेरा हो, ठीक है, कितनी भी मुसीबतें आए, अगर आप दोनों की शादी हो जाती है और कितनी भी मुसीबतें अगर आती है तो इंसान खंबीर है, ये इंसान में इतनी हिम्मत है कि वो इंसान उस अंधेरे का उजाला कर दे। ये बहुत खूबसूरत बात है। और अगर आप दोनों के बीच में कोई प्रॉब्लम हो जाते हैं आगे चलकर, तो ये इंसान एक नई शुरुआत, ठीक है, इस इंसान का जोर रहेगा कि इस रिश्ते को तोड़ने से अच्छा है हम जोड़े, ठीक है। अगर आप दोनों के बीच में कहीं कभी झगड़े होते हैं तो ये इंसान कभी भी आपको नहीं छोड़ेगा। ये इंसान हमेशा आपको एक खजाने की तरह अपने पास संभाल कर रखना चाहेगा। ये इंसान मनी माइंडेड बहुत हो सकता है, ठीक है। ये इंसान अपने करियर में मतलब एक तरह से अंधा हो सकता है, सक्सेस के पीछे भागने वाला ये इंसान होगा, ठीक है। तो शादी के बाद भी आपको ये चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ेगी कि इंसान अपने सक्सेस के लिए, अपने करियर के, देखो लाइट भी आ गई, ठीक है। तो ये इंसान अपने करियर के लिए या अपने सक्सेस के लिए बहुत ज़िंदगी में बिजी रहने वाला है और उसके ऊपर पूरा फोकस करने वाला है और एक तरफ आपको भी संभाल के रखेगा, आपको वो खजाना मानेगा। उसकी नज़र में आप बहुत कीमती होंगे, लेकिन ये कभी वो आपसे जाहिर नहीं कर पाएगा, बोल नहीं पाएगा, ठीक है। और देखते हैं पेज ऑफ वॉन्ड्स, जैसे कि मैंने पहले भी बोला कि इंसान बहुत ज़्यादा बातों नहीं, बड़बोला हो सकता है, लोगों के साथ बहुत बातें करना इस इंसान को पसंद है, ठीक है। तो यहाँ पर पेज ऑफ वॉन्ड्स की जो एनर्जी है तो ये इंसान बहुत ज़्यादा ऑनलाइन भी रह सकते हैं, ठीक है। ये इंसान बहुत कॉमेडी टाइप के पर्सन हो सकते हैं। अगर जब भी, ये तो आपको वैसे भी बहुत कम वक्त देने वाले हैं, लेकिन ये इंसान जब भी आपको वक्त देगा तो इतना ज़्यादा कॉमेडी करेगा कि आपके जो आपका चेहरा है, जो अगर आप दुखी चेहरे से इस इंसान के सामने जाए तो ये इंसान आपके चेहरे पर एक मुस्कान लेकर आएगा, ठीक है। ये बहुत खूबसूरत बात है इस इंसान की कि ये हंसते हुए चेहरे पसंद करता है, ठीक है। ये दुखी चेहरा आपका नहीं देख पाएगा, आपके चेहरे पर एक मुस्कान लाने के लिए ऐसे ऐसे कॉमेडी करेगा कि आपको हंसाने की कोशिश करेगा। वैसे देखे जाए तो इंसान एक फुल पैकेज है, ठीक है। दिखने में भी बहुत खूबसूरत है, ठीक है, थोड़ा चाइल्डिश है, बचकानी हरकतें करेगा और उन बचकानी हरकतों से आप परेशान भी होने वाले हो। और कॉमेडी इस इंसान का इतना स्वभाव है कि वो आपको हंसाने वाला है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान सब कुछ आपको आपके कदमों में रख देगा, वो चाहे फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, वो चाहे लग्जरियस लाइफ आपको जीनी है, चाहे आपको ज्वेलरी चाहिए, कपड़े चाहिए, जो कुछ भी आपको चाहिए, भौतिक सुख सारे के सारे ये इंसान आपके कदमों में रखने वाले हैं। तो ये एक बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है कि इंसान कभी भी आपको दुखी नहीं रखने वाला, आपको खुश रखने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। और देखते हैं क्या, देखो यहाँ पर टेन ऑफ कप्स की एनर्जी बहुत खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा। ये इंसान आपसे इतना ज़्यादा प्यार करेगा कि उस प्यार में कोई कमी नहीं रहेगी। शादी के बाद हमेशा आपको खुश रखने की कोशिश करेगा। और देखो मुझे ऐसा लगता है कि आप ज़िद करके इस इंसान को मना ही लोगे। ये इंसान कहिए आपको, देखो हमेशा तो टाइम नहीं दे सकता ना, तो ये इंसान आपके लिए छुट्टी निकालेंगे, साल में एक बार ही सही, लेकिन इंसान आपको कहीं घूमने के लिए लेकर जाएगा, ठीक है, ऐसी जगह पर जहाँ पर सिर्फ आप दोनों हो, क्योंकि इसको भी एहसास हो जाएगा कि ये कभी आपको वक्त देता ही नहीं है, ठीक है। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी इंसान आपको बहुत खुश रखने वाला है। कैट लवर हो सकता है इंसान, इसको कैट्स वगैरह बहुत पसंद है, ठीक है। गरम चाय, गरम गरम चाय पीना इस इंसान को बहुत पसंद है, ठीक है। और देखते हैं कितना सही है और कितना गलत है। ओके, ठीक है। हाई प्रेस्टेज, कुछ बातें आपसे ये इंसान छुपाएगा, हमेशा ही छुपाएगा। आप जानने की कोशिश ज़रूर करोगे। देखो यहाँ पर भी वही एनर्जी है। फोर ऑफ पेंटाकल्स, ये इंसान आपको ना कुछ ऐसी बातें भी हो सकती है उसकी लाइफ में कि वो आपसे हमेशा उन बातों को छुपा कर रखने की पूरी कोशिश करेगा। द हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, ये इंसान बहुत ज़्यादा देखो आ, क्या बोल सकते हैं उसको कि आ, ज्ञानी, बहुत ज़्यादा ज्ञानी इंसान ये है, ठीक है। इसके नॉलेज में कोई कमी नहीं है। ये ये नॉलेज का भूखा रह सकता है, ये कहीं भी कुछ भी, मतलब हमेशा किताबें पढ़ना, जैसे कि मैंने पहले भी बोला कि इस इंसान को किताबें पढ़ने का बहुत शौक रहेगा, हमेशा किताबें पढ़ते रहेगा, ठीक है, नॉलेज गेन करता रहेगा। लेकिन कुछ बातें ऐसे आपसे छुपाएगा कि जिसके बाद शायद आप नाराज़ हो सकते हो। ऐसी कुछ बातें कि उसके बाद अगर वो बातें आपको पता चले तो आपका मूड ख़राब हो सकता है, आप नाराज़ हो सकते हो। तो ऐसी बातें वो आपसे छुपाएंगे, उनकी हिम्मत ही नहीं होगी कि वो आप बातें आपसे शेयर करें। हाई प्रिस्टेस की एनर्जी है, एक थ्री डी लेवल से ऊपर आपको फील कर सकता है इंसान, इतना ज़्यादा प्यार आपसे वो करेगा और वो इस रिश्ते को स्पिरिचुअली मानेगा। उस इंसान को ऐसा लगेगा कि जैसे कि भगवान ने ही आप दोनों की जोड़ी बनाई है। ये इंसान जो भी काम करना है बस अभी के अभी करेगा, आलसी नहीं होगा ये इंसान, बहुत हार्डवर्किंग, पहले भी एनर्जी आ चुकी है। कल का काम आज और आज का काम अभी ये इंसान करेगा। तो आपको ये भी दिक्कत नहीं होगी कि इंसान को कुछ काम बोला और ये नहीं कर रहा है, ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो आलसी बिल्कुल नहीं होगे, लेकिन हाँ कभी-कभी जल्दबाजी में इंसान गलत डिसीजन ले सकता है। इस इंसान के माइंड में दो दो थॉट्स चल सकते हैं, ठीक है। और, और क्या है, ये इंसान प्यार तो बहुत करेगा, और इंसान को जीने के लिए चाहिए क्या? देखो, ये इंसान आपसे प्यार बहुत करेगा, ये इंसान आपको हर खुशी देगा, ठीक है। और किंग ऑफ कप्स की एनर्जी क्या बताती है? प्यार तो बहुत करेगा लेकिन बोल नहीं पाएगा। इस इंसान का एक ही प्रॉब्लम है कि ये अपने प्यार का इजहार नहीं करेगा आपसे। इस इंसान को आप बहुत पसंद हो, ये इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, बस बोल नहीं पाता है, अभी भी बोलता नहीं होगा बार बार। जो इंसान आपसे सच्चा प्यार करता है वो कभी बार बार आपको I love you, I love you, I love you ऐसा नहीं बोलेगा, ठीक है। वो इंसान जताएगा नहीं कि वो आपसे कितना प्यार करता है, बस वो आपकी केयर करता रहेगा, ठीक है। और आपके ऊपर गुस्सा भी बहुत करेगा, ठीक है, क्योंकि वो आपसे सच्चा प्यार करता है। और झूठे प्यार करने वाले लोगों का क्या होता है कि वो बार बार दिन में सौ बार बोलेंगे I love you, I love you, I miss you, I love you, I miss you. सच्चा प्यार करने वाला इंसान ये कभी बोलेगा ही नहीं। और ये इंसान आपसे सच्चा प्यार करता है। मुझे नहीं लगता कि आपको इस इंसान को खो देना चाहिए, मुझे लगता है कि आपको इस इंसान से शादी कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये इंसान अपनी जो लाइफ है उसमें बहुत सक्सेसफुल भी रहेगा और आपसे प्यार भी बहुत करेगा। तो आपको और क्या चाहिए, ठीक है। प्यार और सारी खुशियाँ ये इंसान आपको दे सकता है। तो मुझे लगता है कि कुछ थोड़ी सी ही कमियां हैं इस इंसान के अंदर, अगर उन कमियों को छोड़ा जाए तो ये इंसान आपके लिए परफेक्ट है, सही है। राशि कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी हो सकती है उनकी, एरीज, लियो, सैजिटेरियस हो सकती है, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न हो सकती है, ठीक है। और देखते हैं और क्या है।
यहाँ पर है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल ये इंसान अपनी ज़िंदगी में रहेगा। एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, आपके लिए फिजिकल अट्रैक्शन भी बहुत फील करेगा, ठीक है। एक जो सुख होता है, जो शारीरिक सुख, उसकी कोई कमी नहीं रहेगी आपको कभी भी, ठीक है। दूसरी बात, ये इंसान आपको हमेशा ही आ, हो सकता है कभी कभी आपके ऊपर पावर चलाने की भी कोशिश करे, या आपने ऑलरेडी ऐसा देखा होगा कि इस इंसान ने आपके ऊपर पावर चलाने की कोशिश की, आपको अपने कंट्रोल में रखने की कोशिश की। अगर ऐसा है तो आप कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। इस इंसान ने हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ऐसा किया है कि हमेशा ही आपको जीतने की कोशिश की और आपको अपने पावर में रखने की कोशिश की। तो इस वजह से भी थोड़ी आपको प्रॉब्लम हो सकती है कि इंसान कुछ बातें सुनेगा नहीं, आपको सुनाएगा, ठीक है। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स क्या बताता है कि जीत, ठीक है, जहाँ पर भी जाएगा, जिस भी फील्ड में जाएगा, जीतेगा। और एस ऑफ वॉन्ड्स, फायर बहुत है इस इंसान के अंदर, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा ये इंसान फायरी, बहुत सेक्सुअली इस इंसान के डिज़ायर होंगे। इस इंसान को ऐसा लगेगा कि जब उसको जो चाहिए उसको वो वक्त पर मिलना चाहिए, ठीक है। ये इंसान आपके साथ वक्त बेवक्त भी फिजिकल हो सकते हैं, मतलब अभी दोपहर है, शाम है, कभी भी जब उसका मन करेगा, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि वो रात में ही, जब उसका मन करेगा वो आपके पास आएंगे और आपको छूने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ एनर्जी यहाँ पर है गाइज, ओके। तो ये इंसान आपके लिए सही है, मुझे तो लगता है कि 99% ये इंसान आपके लिए सही है। अब देखो, हर इंसान में कुछ कमियां तो होती हैं और इस इंसान में भी है, लेकिन प्यार के आगे सब कुछ फेल है गाइज। और प्यार बहुत सच्चा करते हैं आपसे, तो प्यार ही तो ज़रूरी है, सब कुछ उसके बाद आता है, ठीक है। और इंसान तो सारी खुशियाँ आपको देने वाला है, और चाहिए क्या? आपकी एनर्जी देख लेते हैं, ठीक है। आपकी एनर्जी क्या है, आपका स्वभाव कैसा है देख लेते हैं, फिर आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। आप भी तो गुस्से वाले हो। <laughs> आपको भी छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आता है, नाराज़ हो जाते हो जल्दी। हम्म तो ये है किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। आपको गुस्सा आता है तो झगड़े हो सकते हैं आप दोनों के बीच में, लेकिन वो ऐसा नहीं कि बहुत दिन तक चलेंगे। तुरंत आप दोनों एक दूसरे से बात करोगे, क्योंकि दोनों रह नहीं पाओगे एक दूसरे के बिना। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने वाले इंसान हो। अगर इस इंसान ने कुछ बोला तो आप बहुत ज़्यादा डीपली सोचोगे उसके बारे में कि इसने ऐसा क्यों बोला, क्यों बोला। आपके मन से वो बात जल्दी जाएगी नहीं।
आप इस इंसान को माफ़ तो कर दोगे, लेकिन वो बात हमेशा आपके दिल में रहेगी, ठीक है। सेवन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी बता रही है कि आपको ऐसा लगता है कि इस रिश्ते में इन्वेस्ट करके इमोशंस आपने बहुत इन्वेस्ट किए हैं ऑलरेडी, अपना वक्त बहुत इन्वेस्ट किया है। कुछ लोग लिए ऐसा भी हो सकता है कि आपने पैसा भी इन्वेस्ट किया है इस इंसान के ऊपर। अगर आपको ऐसा ऐसा कुछ आपने इन्वेस्ट किया है तो आपको डर लगता है कि जो आपने इन्वेस्ट किया है उसका रिटर्न आपको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मतलब आपकी शादी होगी कि नहीं होगी, ऐसा डर भी आपके मन में है इस इंसान के प्रति। ओके, और क्या है? टोरस और कैप्रिकॉन, यहाँ पर है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। आप बहुत प्यार करते हो, बहुत ज़्यादा। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी है, आप इस इंसान के बिना नहीं रह पाओगे। आज भले अगर आपको ऐसा डाउट भी होता है कि शादी होगी नहीं होगी, लेकिन फिर भी आप पूरी कोशिश करोगे और ये इंसान भी पूरी कोशिश करेगा। बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप दोनों की शादी होगी, क्योंकि दोनों के मन में एक ही विचार है। आपके पर्सन के लिए भी ये कार्ड आया था, आपके लिए भी आया है। दोनों को एक दूसरे से बहुत ज़्यादा बेइंतहा मोहब्बत है और दोनों भी एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी क्या बता रही है कि आप दोनों की शादी होगी, डेफिनेटली होगी, और ये इंसान सही है आपके लिए। आपके मन में कोई गलत विचार आप मत लेकर आना, ठीक है। सही है ये इंसान आपके लिए। अगर आप इस इंसान के साथ शादी करोगे तो आप खुश रह पाओगे। और कहीं ना कहीं आपका भी मन ये कहता है, आपका भी दिल कहता है कि आप इसी इंसान के साथ खुश रह सकते हो अगर शादी होती है तो। ये आपके भी ख्याल है, ठीक है, ठीक है। तो ये बात है। यहाँ पर है रिबर्थ। अगर आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है तो बहुत जल्द इस रिश्ते की एक न्यू बिगनिंग होने जा रही है, रिबर्थ होने जा रहा है, ठीक है। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस इंसान ने कुछ धोखाधड़ी की है, कुछ गुनाह किया है, आपका दिल तोड़ दिया है, आपकी पीठ पीछे आपको धोखा दिया है, तो इंसान आपको सॉरी भी बोलेगा और इस रिश्ते की एक नई शुरुआत भी करेगा। यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि इस दर्द से, इस पेन से आप निकल जाओ, क्योंकि आपके टेंशन लेने से कुछ ठीक नहीं होने वाला। ये इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आने वाला है और वो आकर रहेगा, ठीक है। तो यूँ रातों को जागना आपको छोड़ देना है और परेशान होना भी छोड़ देना है। एक न्यू, देखो या वापस वही एनर्जी के रिबर्थ होने वाला है इस रिश्ते का, एक न्यू जर्नी स्टार्ट होने वाली है आप दोनों के लाइफ में। फ्लोरिंग बहुत ही खूबसूरत, बहुत ज़्यादा एंजॉय करने की आपको ज़रूरत है। मे बी यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपने खूबसूरत फ़ोटोज़ डाली है और आपका जो पार्टनर है वो खूबसूरत फ़ोटोज़ देख रहे हैं, उनको बहुत अट्रैक्शन हो रहा है आपके लिए। दूसरी बात यह है कि यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं कि हर वक्त आपको खुश रहने की ज़रूरत है। आप बिल्कुल भी खुश नहीं हो, बहुत पेनफुल सिचुएशन में यहाँ पर आप दिखाई दे रहे हो, तो भगवान यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि आपको खुश रहना होगा और जो आप मतलब अगर आप खुश रहोगे तो आप खुशियों को ही अट्रैक्ट करोगे।
अगर आप दुखी रहोगे तो आप दुख को ही अट्रैक्ट करोगे। पॉलिटिक्स, आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो आपके साथ पॉलिटिक्स करते हो, या हो सकता है कि इस इंसान ने कभी आपके साथ पॉलिटिक्स किया है, तो थोड़ा समझदारी के साथ आपको रहना होगा। सक्सेसफुल ये रिश्ता बनने वाला है, यहाँ पर बैलेंस होने वाला है। देखो आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा प्यार है, लेकिन हो सकता है कि इंसान ने कभी अपनी ज़िद करके या कुछ आपको बात मनवाने के लिए कुछ माइंड गेम खेले हो, या आने वाले समय में इंसान कुछ माइंड गेम खेल सकता है, आपके भोलेपन का फ़ायदा उठा सकता है, लेकिन इसके प्यार में कोई कमी नहीं है। वो अगर आपके साथ कुछ माइंड गेम खेलेगा तो भी उसमें आपकी भलाई होगी, क्योंकि वो आपको मनाने की कोशिश करेगा, झूठ बोलेगा लेकिन आपको मनाने की कोशिश करेगा कि आप उनसे शादी करें। ये रिश्ता सक्सेसफुल बनने वाला है। सिक्स नंबर प्यार का है, शुक्र का है, और इसमें बैलेंस आने वाला है, ठीक है। तो ये इंसान आपके लिए सही है। ऐसा नहीं कि इंसान कभी गलती करेगा ही नहीं, बहुत गलतियां करेगा, लेकिन आपसे प्यार उससे कहीं ज़्यादा करेगा, ठीक है। तो कोई भी इंसान परफेक्ट तो है नहीं, तो ये इंसान आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर आप इसके साथ शादी करते हो तो, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। पाइल नंबर टू, जिन्होंने भी सिलेक्ट किया है पाइल नंबर टू, देखते हैं ये इंसान आपके लिए कितना सही है और कितना गलत, ठीक है। क्या आप इस इंसान के साथ शादी कर सकते हो? क्या ये इंसान सही है आपके लिए? देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर है सेवन ऑफ कप्स और यहाँ पर है किंग ऑफ सोर्ड्स। सबसे पहली बात, ये इंसान बहुत ज़्यादा गुस्से वाला है। इसने हमेशा आपके ऊपर गुस्सा किया, हमेशा आपको अपने कंट्रोल में करने की कोशिश की। आपने भी देखा होगा, खुद महसूस किया होगा कि इंसान हमेशा अपनी पावर चलाता है आपके ऊपर। आप परेशान हो गए इस बात से। दूसरी बात, सेवन ऑफ कप्स, ये इंसान के पास ऑप्शन है, एक से ज़्यादा ऑप्शन है, ठीक है। मे बी इंसान इतना हैंडसम है, अगर ये लड़की है तो इतनी खूबसूरत है कि इसको चाहने वाले बहुत ज़्यादा हैं, इसको अटेंशन बहुत मिलता है, जहाँ पर भी जाता है लोग इसको सर पर बिठा लेते हैं, ठीक है। तो सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही है कि इसके पास ऑप्शन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। दूसरी बात, तो इस इंसान के दिमाग में चला गया है, ये इंसान जो हर वक्त अटेंशन पाता है, हर वक्त जब लोग इसको अटेंशन देते हैं तो इसके दिमाग में ये बस गया है कि ये सबसे बेस्ट है, ठीक है, ये सबसे खूबसूरत है, ये सबसे ज़्यादा हैंडसम है और इसको तो कोई भी मिल जाएगा। ये वाली एक बात इस इंसान के दिमाग में घर कर गई है, ठीक है। तो हो सकता है कि इस इंसान ने हमेशा आपको फॉर ग्रांटेड लिया हो, हो सकता है इस इंसान ने आपको हमेशा इग्नोर किया हो, क्योंकि इसको लगता है कि आप तो मिल ही जाओगे इसको, अगर कोई भी मिलने के लिए तैयार है तो आप क्यों नहीं मिलोगे, ठीक है। तो इसको एक कॉन्फिडेंस है, ओवर कॉन्फिडेंस बोलो कि इसको लगता है कि वो अगर आपको इग्नोर करेगा तो भी तो भी ये इंसान आपको कभी भी पा सकता है, बस इसने एक आवाज़ लगाने की देर है तो आप हाजिर हो जाओगे। तो ये घमंड, ये ईगो इस इंसान के अंदर है, ठीक है।
राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, या हो सकता है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी। ऐसा नहीं कि इंसान दिल का बुरा है, दिल का ये इंसान अच्छा है, इसके अंदर इमोशंस भी है आपके लिए, लेकिन जो घमंड है वो बहुत ज़्यादा है। और ये घमंड ही है इस इंसान का जो इस इंसान को बहुत ज़्यादा आपको इग्नोर करने के लिए बहुत ज़्यादा इसने आपको इग्नोर किया है अपने घमंड में आकर, ठीक है। और देखते हैं ये इंसान कितना सही है और कितना गलत है। झगड़े या तो ऑलरेडी आप दोनों के बीच में बहुत हुए हैं, ठीक है, या तो देखो लाइट चली गई, फिर भी हम इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इस इंसान ने कभी भी इस रिश्ते में बैलेंस नहीं कर पाया है ये इंसान, ठीक है। ये इंसान ना कभी अपने दिल की बात जाहिर करता है, बहुत ज़्यादा सोचता है आपके लिए, बहुत प्यार करता है आपसे, लेकिन इस इंसान ने कभी भी अपने दिल की बात खुलकर आपके सामने नहीं रखी और ना ये इंसान कभी इस रिश्ते में बैलेंस कर पाया, ठीक है। और देखते हैं और क्या है। इसमें फायर बहुत ज़्यादा है। हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आप दोनों में फिजिकल रिलेशन है, तो फायर बहुत ज़्यादा है। हमेशा आपकी खूबसूरती, ठीक है, इस इंसान को घायल कर जाती है। और जब भी मिलते हैं तो हो सकता है कि इस इंसान फोर्स किया हो आपको फिजिकल होने के लिए। तो देखो, एक तो अट्रैक्शन गजब का है इस इंसान को आपके लिए, ठीक है, इमोशंस भी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ अट्रैक्शन है, अट्रैक्शन गजब का है आपके प्रति। और जो एक शारीरिक सुख जो होता है वो इंसान आपको भर भर के देगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। शादी के बाद जो सुख चाहिए वो आपको मिलेगा, ठीक है। और देखते हैं क्या कुछ आता है। पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान कभी-कभी आपके ऊपर शक कर सकता है, ये इंसान हमेशा आपके ऊपर ऑनलाइन नज़र रख सकता है। शादी के बाद ये इंसान हमेशा आपका मोबाइल चेक कर सकता है, आप किससे बातें करते हो, आप ऑनलाइन कितनी देर रहते हो, किसके लिए रहते हो, क्यों रहते हो, हमेशा सवाल करेगा आपसे, बचकानी हरकतें करेगा। शायद अब देखो लाइट आ गई, बचकानी हरकतें करेगा ये इंसान। इसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं, क्योंकि ये इंसान आपको नहीं समझेगा, ठीक है। इसके अंदर इतनी मैच्योरिटी नहीं है कि ये आपको समझ पाए, तो इसकी बचकानी हरकतों की वजह से आप दोनों के बीच में झगड़े हो सकते हैं। और हमेशा ही इस इंसान के अंदर गुस्सा रहेगा, बात बात पर चिढ़ने की आदत इस इंसान को है, ठीक है। तो ये बात भी है यहाँ पर।
पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। यहाँ पर है एरीज, लियो, सैजिटेरियस, यहाँ पर है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी, यहाँ पर वापस लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई। वापस वही एनर्जी ये इंसान बैलेंस नहीं कर पाएगा, हमेशा ये प्रॉब्लम रहेगी। आप इस इंसान को बहुत प्यार दोगे, बहुत ज़्यादा प्यार दोगे, आपके दिल में इस इंसान के लिए भर भर के प्यार है, लेकिन ये इंसान उसमें बैलेंस नहीं कर पाएगा। ये कमी है इस इंसान के अंदर, ठीक है। तो आप सेटिस्फाइड नहीं रहोगे इमोशनली, फिजिकली सेटिस्फाइड रहोगे, इमोशनली नहीं रह पाओगे अगर आप दोनों की शादी होती है, ठीक है। वर्ल्ड, ऐसा भी नहीं कि वो आपसे प्यार नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे, दुनिया की सारी खुशियाँ आपके सामने लेकर रख देंगे। ये इंसान बहुत ज़्यादा ऑनलाइन रहने वाला है, बहुत ज़्यादा, या तो इसका काम ही ऐसा हो सकता है कि उसको ऑनलाइन रहना पड़ेगा, ठीक है। ये खुद तो बहुत ऑनलाइन रहेगा, लेकिन अगर आप ऑनलाइन रहते तो इसको बहुत प्रॉब्लम होगी, ठीक है। इसका क्या होगा कि इसके खुद के लिए अलग रूल रहेंगे और आपके लिए ये अलग रूल बनाएगा। खुद तो बहुत ऑनलाइन रहेगा, आप अगर ऑनलाइन रहोगे तो प्रॉब्लम होगी, ठीक है। बहुत कम लोगों के साथ रेजोनेट होगा कि ये आपका कार्मिक है और आपको कुछ संघर्ष रहेगा अगर आप दोनों की शादी होगी, ठीक है। और दी वर्ल्ड की एनर्जी ये भी बता रही है कि इंसान की दुनिया तो आप बन जाओगे, आपके बिना इसको सब सुना सुना लगेगा, लेकिन उतना फोकस, उतना प्यार जितना आप दोगे इस इंसान को, उतना प्यार आपको इस इंसान की तरफ से नहीं मिल सकता, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि इंसान दूर देश में जाए, ठीक है, आपसे अलग रहना पड़े इस इंसान को, लॉन्ग डिस्टेंस में रहना पड़े आप दोनों को शादी के बाद भी, ऐसा भी हो सकता है। टेन ऑफ सोर्ड्स, देखो गाइस, अब ऐसा बोलना तो नहीं चाहिए, ये इंसान ऐसा है जिसने या तो ऑलरेडी आपको कुछ फरेब, कुछ धोखा आपके साथ किया है, या ये इंसान आप देखो जैसे कि मैंने बोला कि ये काम के सिलसिले से हमेशा दूर रह सकता है, ठीक है। तो हो सकता है कि इंसान कुछ ऐसी गलतियां कर बैठे, या तो ऑलरेडी इसने ऐसी गलतियां कर दी है, या तो आने वाले समय में ये इंसान ऐसी गलतियां कर सकता है कि जिसके बाद आपका दिल टूट सकता है, आपका भरोसा टूट सकता है इस इंसान के ऊपर से। कुछ, अ, जैसे कि मैंने बोला ना, कुछ बहुत ही ज़्यादा सेक्सुअली डिज़ायर, ठीक है। देखो इसके नीचे ही ये कार्ड आया है। इस इंसान को फिजिकल अट्रैक्शन हो सकता है किसी और के लिए, और आपकी पीठ पीछे वो आपको धोखा भी दे सकता है। तो ये इस इंसान के अंदर कमी है। प्यार तो वह सिर्फ और सिर्फ आपसे करता है, लेकिन वो कभी-कभी फिसल जाता है, या आने वाले समय में ऐसा कुछ घटित हो सकता है आपके साथ कि प्यार आपसे करते हैं, उनके दिल में आप रहते हो, उनकी दुनिया आप बन चुके हो, उसके बावजूद भी इधर उधर झांकने की जो आदत है इस इंसान की जाएगी नहीं, और आपके पीठ पीछे ऑनलाइन रह सकते हैं, किसी और से बात कर सकते हैं, और जो इंसान खुद करता है उसको शक होगा कि आप भी वैसा ही करते हो।
खुद आपको धोखा देगा, खुद दूसरों से बात करेगा और उसको लगता है कि आप भी वैसे ही करते होगे फिर, ठीक है, इसलिए बार बार आपका मोबाइल चेक करेंगे, आपके ऊपर शक करेंगे कि तुम किसी और से बात तो नहीं कर रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, तुम यहाँ क्यों जा रहे हो, तुम अकेले क्यों जा रहे हो, तुम मेरे साथ क्यों नहीं जा रहे हो। बहुत सारे सवाल ये इंसान आपको कर सकता है। तो ये बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी आपको कि आप अपने मन से कुछ कर नहीं पाओगे, आपको फ्रीडम शायद कम मिले, ठीक है। तो ये बात है यहाँ पर। और टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, कुछ फरेब, कुछ धोखा हो सकता है आपके साथ। जनरल रीडिंग है, इसको पर्सनल लेने की आवश्यकता नहीं है। हर बात हर किसी के साथ कभी भी रेजोनेट नहीं हो सकती, ठीक है, लेकिन जो यहाँ पर आएगा मुझे बताना पड़ेगा। टावर गाइज, और ज़्यादा खतरा, द टावर की एनर्जी आ चुकी है यहाँ पर। अगर ऑलरेडी आप ब्रेकअप में हो दोनों एक दूसरे के साथ, इसलिए एनर्जी आ चुकी है कि इस इंसान ने कभी आपको समझा ही नहीं और किसी और के लिए आपको धोखा भी दे दिया, ठीक है। अगर ऑलरेडी अभी आपका ब्रेकअप चल रहा है तो ठीक है, ये तो हो चुका है, ये ये जो द टावर की एनर्जी है ये आ चुकी है, टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आ चुकी है। लेकिन देखो, जब ये इंसान एक बार धोखा दे सकता है तो ये बार बार भी धोखा दे सकता है आपको। और द टावर की एनर्जी है कि इंसान अपनी गलती की वजह से इस रिश्ते को ख़राब कर सकता है। कि आप शादी के बाद भी अलग हो सकते हो, एक साल के लिए ही सही, दो साल के लिए सही, लेकिन आपको अलग होना पड़ सकता है, क्योंकि इंसान की हरकतें, इस इंसान की जो आदतें हैं, ठीक है, वो आपके साथ फरेब कर सकता है। वापस कह रहे हो कि जनरल रीडिंग है, आपको पर्सनल लेने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन द टावर और टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि आपको थोड़ा अलर्ट होने की आवश्यकता है। अगर आप इस इंसान के साथ शादी करने के बारे में सोच रहे हो तो सोच समझ कर आपको डिसीजन लेना है। आपको पूरी जानने की कोशिश करनी है, तय तक जाने की कोशिश करनी कि क्या है ये इंसान, ये इंसान आपके साथ क्या कुछ फरेब कर सकता है, ये आपके पीठ पीछे क्या करता है। अभी भी वक्त नहीं, अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो अभी भी वक्त नहीं गया है। इस इंसान के बारे में आपको पूरी जानकारी हासिल करनी है और उसके बाद ही आपको शादी का डिसीजन लेना है। तो ये बात तो है यहाँ पर कि इंसान फिसल जाता है और फिर दो पल के लिए भूल जाता है इंसान के वो आपसे कितना ज़्यादा प्यार करता है। और जब सब कुछ बर्बाद हो जाएगा तब इस इंसान को अक्ल तो ठिकाने आएगी, लेकिन धोखा तो धोखा है ना गाइस, वो छोटा है या बड़ा है, धोखा तो धोखा है। द टावर की एनर्जी बता रहे हैं कि ये इंसान अपनी गलतियों से सब कुछ बर्बाद भी कर सकता है। शादी के बाद आप दोनों का डिवोर्स तक हो सकता है। इतना मुश्किल है ये रिश्ता आपके लिए। आपको पता है कि आपका पार्टनर कैसा है, ये एक जनरल रीडिंग है, आप जानते हो उस इंसान को। अगर आपको वो इंसान सही लगता है तो ही उसके साथ आपको शादी करनी है, नहीं तो शादी करके पछतावा होने वाला है आपको, ठीक है। आप कैसे इंसान हो, फाइव ऑफ कप्स, गाइज मुझे तो सेम एनर्जी, यहाँ पर टावर है, यहाँ पर टेन ऑफ सोर्ड्स है और आपकी जो एनर्जी हमने देख ली तो आपके भी मन में डर लगा रहता है हमेशा। आपको डर लगा रहता है कि आप कहीं इस इंसान को खो ना दे। आप इस इंसान को खोने से इतना ज़्यादा डरते हो, ठीक है, बहुत डरते हो। आप इमोशनली बहुत फील करते हो, इस इंसान से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, लेकिन आपके मन में भी डर है कि आप खो सकते हो, क्योंकि इंसान के जो आ, हमेशा ये जो बर्ताव करता है ना, तो आपको डर लगता है कि ये ऐसा है तो फिर हमेशा के लिए कहीं छोड़ कर ना चला जाए, आप कहीं इसको खो ना दे। टेन ऑफ पेंटाकल्स, आप इस इंसान के साथ स्टेबिलिटी चाहते हो इस रिश्ते में, आप चाहते हो इस इंसान के साथ शादी करना। देखो गाइस, आपके प्यार में कोई कमी नहीं है और टेन नंबर दो बार है, आप भी कंप्लीशन चाहते हो, वो इंसान भी कंप्लीशन चाहता है, वो इंसान भी चाहता है कि आप दोनों की शादी हो, आप भी चाहते हो, लेकिन आप में और उस इंसान में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप इस इंसान से इतना मोहब्बत करते हो कि आप आखिरी दम तक इसका साथ निभाओगे, लेकिन इस इंसान की उतनी गारंटी नहीं है। टेन ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, आप शादी के लिए सोच रहे हो, लेकिन अभी भी वक्त नहीं गया है, आपको सोच समझ कर ही डिसीजन लेना है। एस ऑफ कप्स, आप इस इंसान के बिना नहीं रह पाओगे। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि ऑलरेडी आप दोनों के बीच में ब्रेकअप हुआ है और आप एक प्यार की नई शुरुआत करना चाहते हो, क्योंकि आप इस इंसान के बिना नहीं रह सकते। आप कहीं इस इंसान के लिए हमेशा के लिए खो ना दे, ये डर आपको जीने नहीं दे रहा है। आप रो रहे हो इस इंसान के लिए। अगर आप दोनों के बीच में ब्रेकअप हुआ है तो आप बहुत ज़्यादा रो रहे हो और आप जल्द से जल्द इस इंसान के पास वापस जाना चाहते हो, स्टेबिलिटी चाहते हो। आप बहुत मासूमियत भरे हो गाइस, बहुत ज़्यादा मासूमियत है आपके अंदर। एक छोटा बच्चा कैसा होता है मासूम, उसके उसके दिल में कोई पाप नहीं होता है, वो बहुत साफ और पाक दिल का होता है। बस ऐसे इंसान आप हो और आपका पाला ऐसे इंसान से पड़ा है जो जो बहुत ज़्यादा माइंड गेम खेलता है, जो बहुत फरेब करने की कोशिश कर सकता है, आपके भोलेपन का फ़ायदा उठा सकता है, या तो ऑलरेडी उठ, उसने उठा लिया है आपके भोलेपन का फ़ायदा। ऐसी कुछ एनर्जी इस इंसान की है। ये डिफरेंस आप दोनों के बीच में है। मुझे लगता है कि आप दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस इंसान का स्वभाव अलग, आपका स्वभाव अलग, आपके विचार अलग, उस इंसान के विचार अलग। तो शादी करके कुछ मुसीबत हो सकती है, तो आपको सोच समझ कर ही डिसीजन लेना पड़ेगा। एस ऑफ सोर्ड्स, देखो आप तो चाहते ही हो कि सच्चाई के साथ इस रिश्ते की एक नई शुरुआत हो, क्योंकि आपको पता है इसने झूठ बोला है, ठीक है।
बहुत ज़्यादा झूठ के ऊपर झूठ, झूठ के ऊपर झूठ बोला गया है इस इंसान ने आपके साथ, ठीक है। और क्वीन ऑफ पेंटाकल्स, आपको ये भी लगता है कि इसने कभी भी आपकी अहमियत को नहीं जाना, आपकी वैल्यू को नहीं समझा है, ये भी आपके दिल में आता है, ठीक है। तो आपको शायद पता चल गया हो कि इंसान आपके लिए कितना सही है और कितना गलत। अब देखते हैं आपके लिए क्या आता है। ट्रस्ट, यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि आप इस इंसान के ऊपर कितना भी ट्रस्ट करो, चीज़ें बिगड़ सकती हैं, ठीक है। इस इंसान को सुधरने की आवश्यकता है। अगर इस इंसान ने अपने आप को बदल दिया तो कुछ चीज़ें ठीक हो सकती हैं। और जैसे मैंने पहले भी बोला कि इंसान आपके ऊपर बहुत शक करेगा, तो इस रिश्ते में हमेशा ही ट्रस्ट इशू रहेंगे। इस इंसान के अंदर बिल्कुल भी मैच्योरिटी नहीं है, बहुत बचकानी हरकतें करेगा और अपनी बचकानी हरकतों से, अपनी बेवकूफ़ जैसे कोई डिसीजन लेने से ये इंसान आपको खो सकता है। आप दोनों के बीच में दूरियां आ सकती हैं या तो ऑलरेडी आ चुकी है। कंडीशनिंग, बहुत ज़्यादा फायर है इस इंसान के अंदर, बहुत ज़्यादा फायर। फिजिकल अट्रैक्शन आपके लिए गजब का होता है। इस इंसान के लिए आप एक एडिक्शन बन गए हो, वो इंसान आपको नहीं भुला सकता। शारीरिक, ठीक है, जो सुख होता है उसको हर वक्त चाहिए आपसे, और इसलिए वो आपको नहीं भुला सकता। बार बार आपको याद करता है, हर रात हर रोज़ याद करता है। और आगे भी ये इंसान आपके बिना रह तो नहीं पाएगा, लेकिन इतनी ज़्यादा रायता फैलाएगा, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि आप खुद ही इस इंसान से दूर चले जाओगे। ऐसी कुछ कंडीशन यहाँ पर है। सोच समझ कर डिसीजन लेने की यहाँ पर आवश्यकता है। जल्दबाजी करके आपको डिसीजन नहीं लेना है। देखो गाइज, मुझे ऐसा लगता है कि आपने अपनी लाइफ में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दर्द सहे हैं, ठीक है। तो भगवान आपसे कहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे चमत्कार होने जा रहे हैं। आपको थोड़ा प्रैक्टिकल होने के लिए भी कहा जा रहा है, आपको दिमाग से सोचने के लिए कहा जा रहा है। हमेशा आप दिल से चलते हो, दिल की सुनते हो, आपने कभी भी अपने दिमाग की नहीं सुनी। लेकिन कभी-कभी ऐसा ज़रूरी होता है लाइफ में कि आपको दिमाग की भी सुननी पड़ेगी, और वो वक्त आ चुका है कि आपको अपने दिमाग की सुननी पड़ेगी कि आपका दिमाग क्या कहता है। हर वक्त आप दिल से नहीं चल सकते, हर वक्त आप दिल की बातें नहीं सुन सकते। यहाँ पर है फाइटिंग और यहाँ पर इनर वॉइस। वापस एनर्जी की आपको अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुननी पड़ेगी। इस इंसान के बारे में पूछो अपने अंतरात्मा से, अपने दिल से पूछो कि क्या ये इंसान आपके लिए सही है, क्या इस इंसान के साथ शादी करके आप सुखी रह सकते हो, तो बेशक आप इसके साथ शादी करो। फाइटिंग, आपको देखो आजकल ना गुस्सा बहुत आ रहा है आपको, हो सकता है कि सिचुएशन ही कुछ ऐसी है कि आपको गुस्सा आ जाता है, आप अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाते हो। यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना पड़ेगा, आपको शांत रह के डिसीजन लेना पड़ेगा और अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुन के ही आगे बढ़ना है आपको।
आपकी ज़िंदगी में कुछ नयापन आने वाला है, आपकी ज़िंदगी में कुछ नई शुरुआत होने वाली है, एक न्यू जर्नी स्टार्ट होने वाली है। जैसे कि एक साइकिल ख़त्म हो चुके हैं और अब एक नेक्स्ट साइकिल स्टार्ट होने वाली है, कुछ नयापन होने वाला है, ठीक है। तो आपको तैयार रहना है, जो कुछ भी आपकी ज़िंदगी में अब ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला है उसके लिए आपको तैयार रहना है, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।